हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे एक नए वीडियो में। तो आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कैसे आप लोग अपना CIBIL Score या फिर Credit score ऑनलाइन चेक कर सकते हैं और इसके लिए आपको कोई भी पेड नहीं करना पड़ेगा, इसको आप फ्री में चेक कर सकते हैं। आपको बहुत सारे वेबसाइट ऐसे मिल जाते हैं जिसमें आपको Credit score चेक करने के लिए आपको पेड करना पड़ता है। तो चलिए आज की वीडियो में बताऊंगा कैसे आपको फ्री में चेक करना है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो अपना CIBIL Score check करने के लिए आपको अपने गूगल पर आ जाना और यहाँ पर सर्च करना CIBIL Score check. जैसे सर्च करेंगे तो आपके सामने बहुत सारे वेबसाइट्स आ जाएंगे। तो आपको यहाँ पर एक वेबसाइट देखने को मिलेगा free CIBIL score and report, और इसका लिंक मैं आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। इस पर हम लोग क्लिक करेंगे। तो जैसे ही क्लिक करेंगे इसका कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं get your free CIBIL score, इस पर आप लोग क्लिक करना है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे आपको एक नया अकाउंट बनाना पड़ेगा। अगर आपका अकाउंट पहले से बना हुआ है तो आप लोग यहाँ पर थ्री डॉट पर देख सकते हैं, यहाँ पर क्लिक करके आप यहाँ पर मेंबर लॉगिन कर सकते हैं अगर आपका अकाउंट पहले से बना हुआ है। और अगर आप इस पर नए हैं तो यहाँ पर आपको अकाउंट बनाना है। अकाउंट बनाने के लिए आपको यहाँ पर फिल करना, आपको अपना ईमेल आईडी फिल करना है। यहाँ पर यहाँ पर एक पासवर्ड क्रिएट करना पड़ेगा। यहाँ पर मैं आपको स्क्रीन पर एक एग्जांपल दिखा देता हूँ, उसी टाइप का पासवर्ड आपको बनाना है। यहाँ पर आपको अपना first name last name fill करना है, जैसा कि आपका पैन कार्ड या आधार कार्ड में उसी टाइप में। और यहाँ पर आपको एक आईडी टाइप चूज़ करना है। आईडी में देख सकते हैं यहाँ पर आप लोग क्या क्या दे सकते हैं। यहाँ पर पैन कार्ड दे सकते हैं, पासपोर्ट नंबर दे सकते हैं, वोटर आईडी नंबर दे सकते हैं, ड्राइविंग लाइसेंस नंबर दे सकते हैं और राशन कार्ड नंबर दे सकते हैं। और वहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। अगर आपने पैन कार्ड सेलेक्ट किया तो यहाँ पर आपको पैन कार्ड अपना नंबर डालना है। यहाँ पर आपको डेट ऑफ बर्थ डालना है एज इट इज़ जैसा आपका पैन कार्ड में है। और यहाँ पर आपको अपना पिन कोड और जो भी आपका बैंक अकाउंट से मोबाइल नंबर लिंक है वही मोबाइल नंबर यहाँ पर फिल करेंगे और यहाँ पर एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। तो चलिए मैं पहले फिल कर देता हूँ। तो जैसे एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू करेंगे उसके बाद आपको आपने जो मोबाइल नंबर दिया उस पर एक ओटीपी जाएगा, उस ओटीपी को यहाँ पर आपको फिल करना है। तो चलिए मैं पहले फिल कर देता हूँ। फिल करने के बाद कंटिन्यू करेंगे। यहाँ पर आपको कुछ एडिशनल सवाल पूछे जा रहे हैं। Do you want to pair the device, मतलब अगर आपने अपने ही फ़ोन में इसको लॉगिन किया है तो आप इसको पेयर कर सकते हैं, जिससे आप लोग फिर से अगर इसको ओपन करते हैं तो आप लोग बिना सिम के ही इसको फिर से लॉगिन कर पाएंगे। और अगर आप दूसरे के मोबाइल में कर रहे हैं या फिर किसी के लैपटॉप में कर रहे हैं तो आप इसको नो करेंगे। तो चलिए मैं नो कर देता हूँ, उसके बाद कंटिन्यू करेंगे। तो देख सकते हैं यहाँ पर यू हैव सक्सेसफुली इंट्रोल्ड। फिर आपको डैशबोर्ड पर जाना है, गो टू डैशबोर्ड।
तो डैशबोर्ड पर जाने के बाद देख सकते हैं यहाँ पर आपको CIBIL Score अपना दिखाया जा रहा है। Your CIBIL score is सात सौ बहत्तर और ऐसा माना जाता है कि 750 प्लस जितना भी CIBIL Score होता है 750 से 900 के बीच में, वो आपका बहुत ही अच्छा CIBIL Score होता है और उससे आप लोग कहीं से भी आप लोग लोन ले सकते हैं या फिर क्रेडिट कार्ड वगैरह ले सकते हैं। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं गाइस, आपका CIBIL Score जो होता है वो 300 से 900 के बीच में होता है। तो आपका अगर 750 से प्लस जाता है आपका CIBIL Score तो उसको गुड स्कोर माना जाता है और उससे आप लोग कहीं भी लोन वगैरह या फिर क्रेडिट कार्ड वगैरह ले सकते हैं, आपको कहीं भी कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। यहाँ पर आपको देख सकते हैं, यहाँ पर एक ऑप्शन मिला आपको अपग्रेड now, ये आपका पेड होता है जिससे आप लोग सिविल का सब्सक्रिप्शन लेना पड़ता है। इसमें आपको बहुत सारे एडिशनल डिटेल्स आपको मिलते हैं अपने CIBIL Score से रिलेटेड। और अगर आप लोग नीचे आते हैं तो यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है आपको वेयर you stand, मतलब आप अपना स्कोर दूसरों से कंपेयर कर सकते हैं। इसके लिए आपको पेड करना पड़ता है, अपग्रेड करना पड़ता है। फिर यहाँ पर देख सकते हैं credit summary, this feature is unavailable with your current offer, upgrade now to get an easy to understand overview of credit profile. मतलब Credit score से रिलेटेड आप अपना और भी ज़्यादा डिटेल्स देख सकते हैं, लेकिन इसके लिए आपको पेड करना पड़ेगा, आपको इसको अपग्रेड करना पड़ेगा। यहाँ पर आपको देख सकते हैं स्कोर हिस्ट्री, इसके लिए भी आपको पेड करना पड़ेगा। और आपको यहाँ पर देख सकते हैं क्या क्या प्लान्स है। यहाँ पर 550 में आपको एक मंथ मिलता है, 800 में छः मंथ मिलता है और 1200 में आपको एक साल का सब्सक्रिप्शन मिलता है। और यहाँ पर जैसे आप लोग थ्री डॉट पर आएंगे, थ्री डॉट में आपको एक ऑप्शन मिलता है क्रेडिट रिपोर्ट, इस पर आप लोग आएंगे। इसमें आपको सारा अपना बेसिक डिटेल्स मिलता है, आपका नाम, डेट ऑफ बर्थ वगैरह, पैन कार्ड नंबर और आपने कब कब लोन लिया था या फिर क्या क्या किया है, सारा डिटेल्स आपको इसमें मिल जाता है। तो देख सकते हैं यहाँ पर, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं आपको ऑप्शन मिलता है contact information, employment information, account information और इंक्वायरी इंफॉर्मेशन। तो आप अकाउंट इंफॉर्मेशन पर क्लिक करके यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं आपका अकाउंट के बारे में। यहाँ पर आप लोग अपना चेक कर सकते हैं, आपका लोन, क्रेडिट कार्ड से रिलेटेड सारा डिटेल्स यहाँ पर आपको मिल जाएगा। फिर आप लोग यहाँ पर इंक्वायरी इंफॉर्मेशन पर क्लिक करके यहाँ पर इंक्वायरी इंफॉर्मेशन अपना देख सकते हैं। देख सकते हैं यहाँ पर मेंबर नेम में आपको आपने कब कब लोन लिया है, कितना तारीख को लिया है और कितना लिया है वो भी आपको यहाँ पर शो हो जाएगा। तो आप लोग यहाँ पर अपना चेक कर सकते हैं, अपना पूरा हिस्ट्री चेक कर सकते हैं आप लोग।
तो गाइस इस तरह से आपको अपना CIBIL Score चेक करना है। और अगर आपका CIBIL Score कम है तो आपको लोन कैसे मिलेगा, ये भी आपका एक सवाल रहता है। तो अगली वीडियो में आपको बताऊंगा कैसे आपको अपना CIBIL Score को अपग्रेड करना है, मतलब कैसे आपको अपना CIBIL Score improve करने के तरीके क्या-क्या हैं जिससे आपको अपना बेनिफिट्स मिल सके उसका। तो CIBIL Score चेक करने के और भी तरीके हैं गाइस, बहुत सारे ऐप्स हैं जैसे पॉलिसी बाज़ार वगैरह आ जाते हैं, और भी वन स्कोर और पेटीएम, ये सबसे भी आप लोग चेक कर सकते हैं। जैसा कि मैं आपको दिखा एक और ऐप है जिससे आप लोग अपना CIBIL Score चेक कर सकते हैं।
तो गाइस
आपको आ जाना प्ले स्टोर पर, यहाँ सर्च करना है वन स्कोर। देख सकते हैं ये मेरा पहले से इंस्टॉल, इसको ओपन करेंगे। यहाँ पर मेरा पहले से अकाउंट बना हुआ है, तो आप लोग इसको इंस्टॉल कर अपना अकाउंट बना लेंगे, अपना पैन कार्ड नंबर वगैरह पर्सनल डिटेल्स देंगे तो आपका यहाँ पर अकाउंट बन जाएगा। देख सकते हैं यहाँ पर नो क्रेडिट हिस्ट्री, मेरा कोई हिस्ट्री नहीं है, मैंने अभी तक कोई लोन पर अप्लाई नहीं किया, इसलिए मेरा कोई हिस्ट्री नहीं है। यहाँ पर आप लोग अपना CIBIL Score चेक कर सकते हैं। तो इस तरह से आप लोग CIBIL Score अपना चेक करना गाइस। तो मुझे आशा है आपको पूरी बातें समझ में आ और आपको वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा। तो इस तरह से आप लोग अपना CIBIL Score चेक कर लेंगे। और अगर आपको कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन चाहिए हो तो आपको डिस्क्रिप्शन में मेरा इंस्टाग्राम आईडी का लिंक मिल जाएगा, आप मुझे डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं और मुझसे बात कर सकते हैं।
तो
अगली वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कैसे आपको अपना CIBIL Score improve करना है। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें, ताकि जैसे ही मैं वीडियो अपलोड करूँ तो आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।